Green Board पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Mandeep. Class 10th का चैप्टर नंबर 9 नई एनसीईआरटी बुक से लाइट रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन, उसकी डिटेल में पूरे लेक्चर वाली वीडियो फ्री ऑफ कॉस्ट आपको करा दी गई है। इस वीडियो में हमने चैप्टर को डिटेल में डिस्कस कर लिया था। अब बारी आ जाती है इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स की। दो तरह के क्वेश्चन आंसर्स होते हैं, इन टेक्स्ट वाले और लास्ट में एक्सरसाइज वाले। इस वीडियो में हम बात करेंगे इसी chapter light reflection and refraction के Intext Questions की, यानी कि जो चैप्टर के बीच में दिए होते हैं। इसमें न्यूमेरिकल्स भी इंक्लूड हैं, तो जो भी क्वेश्चन आंसर्स हैं, जो भी न्यूमेरिकल्स हैं, सभी को बहुत डिटेल में यहां पर एक्सप्लेन करूंगा। इस वीडियो को अगर आपने लास्ट तक देख लिया तो कोई भी डाउट नहीं बचेगा। और वीडियो को सिर्फ देखना नहीं है, अपने क्लासमेट्स के साथ शेयर भी कर देना है। सो इस वीडियो में स्टार्ट कर लेते हैं Intext questions light reflection and refraction के न्यूमेरिकल्स को भी सोल्व कराएंगे। शुरू करते हैं नेक्स्ट पेज से। सबसे पहले क्वेश्चंस आते हैं इन टेक्स्ट वाले पेज नंबर 142 पर। नई एनसीईआरटी बुक के अकॉर्डिंग सारी चीजें मैं बता रहा हूं। तो सबसे पहले क्वेश्चन में ये कहता है define the principal focus of a concave mirror. जो भी हमारा कॉन्केव मिरर होता है, इस तरह का जो दिखाई देता है, इस कॉन्केव मिरर पर प्रिंसिपल फोकस को हमें डिफाइन करना है। पहले समझ लो भाई प्रिंसिपल फोकस क्या होता है। चैप्टर वाली वीडियो में तो मैंने समझा ही दिया था, यहां पर फिर से समझ लो। हमारी प्रिंसिपल एक्सिस होती है, प्रिंसिपल एक्सिस पर ये हमारा प्रिंसिपल फोकस होता है, ठीक है। प्रिंसिपल फोकस कौन सा पॉइंट होता है भाई? जब प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल लाइट रेज आती हैं, रिफ्लेक्शन होता है उनका कॉन्केव मिरर से, और सारी की सारी जो पैरेलल आई हैं वो कन्वर्ज होती है इस प्रिंसिपल फोकस पर। इसी की डेफिनेशन बना दो तो डेफिनेशन में आ जाएगा it is a point on principal axis. सबसे पहले तो हमने ये बता दिया डेफिनेशन में कि भाई ये पॉइंट होता है प्रिंसिपल एक्सिस पर, at which a light ray parallel to principal axis converge after reflection. Principal axis के जो भी पैरेलल लाइंस होंगी वो रिफ्लेक्शन के बाद इसी पॉइंट पर कन्वर्ज होती हैं, उसको हम कहेंगे प्रिंसिपल फोकस। इजी वीजी डेफिनेशन यहां पर हो गई है हमारी कंप्लीट। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 2 की। क्वेश्चन नंबर 2 में कहता है the radius of curvature of spherical mirror is a 20 centimetre, what is its focal length है। भाई रेडियस ऑफ कर्वेचर जो है ना वो दिया गया है हमें 20 सेंटीमीटर, फोकल लेंथ हमें बतानी है। तो बहुत इजी है, आपको पता होगा कि रेडियस ऑफ कर्वेचर का हाफ जो है ना वो होती है फोकल लेंथ। आंसर में भी हम लिखेंगे फोकल लेंथ इक्वल्स टू में हाफ ऑफ रेडियस ऑफ कर्वेचर। तो जस्ट इस फॉर्मूले में हमें वैल्यू पुट करनी है। जो भी हमारा यहां पर वन बाई टू है वो एज इट इज रहेगा, मल्टीप्लाई का साइन लगा देंगे। रेडियस ऑफ कर्वेचर हमें यहां पर 20 सेंटीमीटर दिया गया है तो भाई यहां पर लिख देंगे 20। अब आप यहां पर देखो नीचे की तरफ 2 दिया गया है, ऊपर की तरफ 20 दिया गया है। 2 से 20 को कैंसिल करेंगे 10 टाइम्स पर, बचा क्या है हमारा यहां पर देख सकते हो 1 को 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा यहां पर 10 सेंटीमीटर, यानी कि फोकल लेंथ कितनी हो जाएगी, जो भी हमारा स्फेरिकल मिरर दिया गया है 10 सेंटीमीटर। हमेशा ध्यान रखो जो भी रेडियस ऑफ कर्वेचर दिया गया होता है उसका आधा कर दोगे तो फोकल लेंथ हमें मिल जाती है। ठीक है, सिंपल वे में हमने क्वेश्चन नंबर 2 कर लिया है कंप्लीट। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3 की। क्वेश्चन नंबर 3 में ये कहता है name a mirror that can give an erect and enlarged image of an object. हमें उस मिरर का नाम बताना है जो ऑब्जेक्ट की इमेज इरेक्ट और एनलार्ज यानी कि बड़ी बनाता है, इरेक्ट यानी कि सीधी। ठीक है, तो आंसर में आ जाएगा हमारा भाई कॉन्केव मिरर। जो इस तरह का मिरर आपको दिखाई देता है कॉन्केव मिरर, ये इरेक्ट और एनलार्ज इमेज बनाते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट की। कॉन्केव मिरर कौन सा होता है, जो पीछे वाले पेज पर जिसको हमने फोकस डिफाइन करने के लिए यूज किया था, प्रिंसिपल फोकस, जिसकी पॉलिश बाहर की तरफ से की जाती है, कॉन्केव यानी कि गुफा वाला। ठीक है, तो ये हो जाता है क्वेश्चन नंबर 3 का आंसर। इससे नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आ जाता है क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 4 में कहा गया है why do we prefer a convex mirror as rear view mirror in vehicles. जो भी हमारे व्हीकल्स होते हैं उसमें पीछे वाली गाड़ियों को देखने के लिए हम कॉन्वेक्स मिरर का यूज करते हैं। भाई क्यों यूज करते हैं? आंसर में सबसे पहले देखो साइड मिरर जो होता है हमारा पीछे वाली गाड़ियों को देखने के लिए, ये हमारा एक कॉन्वेक्स मिरर होता है। भाई इसके रीजन क्या-क्या होते हैं, दो रीजन यहां पर मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले तो convex mirror always produces an erect image of object. जो भी ऑब्जेक्ट होते हैं उनकी इरेक्ट इमेज बनाता है, यानी कि सीधी इमेज बनाता है। अगर कोई गाड़ी, हमारी कोई कार साइड मिरर में दिखाई देगी तो वो सीधी ही दिखाई देगी, ऐसा नहीं है कि वो उल्टी हमें दिखाई दे जाए। पहला रीजन तो ये हो गया। दूसरे रीजन की अगर मैं बात करूं तो the image is smaller than the object. जो भी इमेज बनती है वो ऑब्जेक्ट से छोटी होती है। जैसे साइड व्यू मिरर में हम ट्रक देखते हैं तो छोटा सा ट्रक हमें दिखाई देता है। अब इसके फायदे क्या-क्या हैं, अगर आप ड्राइविंग करते हो, ड्राइविंग का एक्सपीरियंस आपको है तो इसके बहुत सारे फायदे होते हैं। भाई एक तो वाइड व्यू मिल जाता है पूरी सड़क कर, मतलब हम साइड वाले मिरर में ही देख सकते हैं कि पूरी सड़क पर पीछे से कितनी गाड़ियां आ रही हैं, वाइड फील्ड ऑफ व्यू हमें मिल जाता है। ठीक है, तो यही रीजन हो जाएगा, the image is smaller than the object, object से छोटी इमेज बनती है, due to which a gives a wide field of view of the traffic behind. जो भी हमारे पीछे ट्रैफिक है उसका वाइड फील्ड ऑफ व्यू हमें मिल जाता है, इसीलिए कॉन्वेक्स मिरर का यूज किया जाता है साइड व्यू मिरर में या फिर रियर व्यू मिरर जो गाड़ी के बीच में लगा होता है अंदर, वो भी हमारा कॉन्वेक्स मिरर होता है। साइड में जो लगे होते हैं वो भी कॉन्वेक्स मिरर ही होते हैं। पेज नंबर 142 के चार क्वेश्चन हमने कर लिए हैं कंप्लीट। नेक्स्ट क्वेश्चंस आते हैं पेज नंबर 145 पर। क्वेश्चन सबसे पहला इसमें दिया गया है, यहां पर हमें find the focal length of convex mirror whose radius of curvature is 32 centimetre. भाई रेडियस ऑफ कर्वेचर 32 सेंटीमीटर दिया गया है, मिरर भी यहां पर आपको ध्यान से देख लेना है, कॉन्वेक्स मिरर है, इसका हमें फोकल लेंथ फाइंड करनी है। भाई फॉर्मूला एक ही होता है जिसका यूज हम पेज नंबर 142 पे जो क्वेश्चन दिया गया था उसके लिए कर चुके हैं, वही फॉर्मूला यहाँ पर अप्लाई करेंगे। फोकल लेंथ फाइंड करने का पेज नंबर 142 पर फॉर्मूला जो हमने यूज किया था वही फॉर्मूला यहाँ पर यूज करेंगे। लिख देंगे फोकल लेंथ इक्वल्स टू में वन अपॉन में टू इंटू में रेडियस ऑफ कर्वेचर, यही सेम फॉर्मूला लगेगा। अब यहाँ पर वैल्यू हमें जस्ट पुट करनी है, वन बाई टू हमारा एज इट इज आ जाएगा, मल्टीप्लाई में रेडियस ऑफ कर्वेचर कितना दिया गया है भाई, 32 दिया गया है, तो यहां पर आ जाएगा हमारा 32। एक बात मुझे बताओ भाई, नीचे 2 दिया गया है, ऊपर 32 दिया गया है, 2 से 32 को कैंसिल करेंगे 16 टाइम्स पर, उसके बाद सोल्व कर लेंगे बची हुई वैल्यूज को, तो 1 मल्टीप्लाई में 16, ये हो जाएगा हमारा यहां पर 16 सेंटीमीटर। यानी कि जो भी फोकल लेंथ है, अगर रेडियस ऑफ कर्वेचर हमारा 32 दिया गया है तो फोकल लेंथ आ जाएगी उसकी हाफ, यानी कि 16 सेंटीमीटर। जस्ट आपको हाफ कर देना है। क्वेश्चन नंबर 1 हुआ कंप्लीट। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की। भाई क्वेश्चन नंबर 2 में हमें ये कहता है a concave mirror produces 3 times magnified enlarged real image of an object placed at 10 centimetre in front of it, where is the image located. भाई सबसे पहले हमें क्या कहा गया है कि एक कॉन्केव मिरर है, ठीक है, सोल्व करेंगे, ये न्यूमेरिकल है। सबसे पहले हम बना लेते हैं भाई हमारा एक कॉन्केव मिरर। कॉन्केव मिरर के सामने एक ऑब्जेक्ट को रखा गया है, जो भी ऑब्जेक्ट रखा गया है उसकी इमेज जो है ना वो 3 टाइम्स मैग्नीफाई होती है, यानी कि उससे ऑब्जेक्ट से 3 गुना बड़ी बनती है। जो भी ऑब्जेक्ट है वो 10 सेंटीमीटर दूरी पर रखा गया है, हमें बताना है कि इमेज कहां पर लोकेटेड होगी। अब इसमें कुछ चीजें आपको देखनी है, सॉल्यूशन में कुछ चीजें यहां पर मैं लिख लेता हूं। जैसे जो भी हमारा डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट है उसको यू से डिनोट किया जाता है, डिस्टेंस ऑफ इमेज को वी से डिनोट किया जाता है, और जो हमारा मैग्निफिकेशन है उसको एम से डिनोट किया जाता है। मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला जो है चैप्टर वाली वीडियो में मैंने आपको बताया था। अब यहां पर बात समझो, सबसे पहले क्या होगा, जो भी हमारा यहां पर ये कॉन्केव मिरर है ना, इसके सामने ऑब्जेक्ट को रखा गया है, ठीक है भाई, यहां पर ऑब्जेक्ट को रखा गया है और इसके बीच की जो दूरी है ये 10 सेंटीमीटर है। एक बात हो गई। अब जो भी इमेज बनती है ना वो किस तरह की इमेज बनती है भाई, रियल इमेज बनती है। जब भी रियल इमेज बनती है कॉन्केव मिरर में तो वो सेम साइड बनती है जिस साइड ऑब्जेक्ट होता है, यानी कि इमेज जो है ना वो इसी साइड में बनेगी। और जो भी हमारा मिरर होता है उससे लेफ्ट हैंड साइड में जितनी भी वैल्यूज होती हैं वो सारी की सारी नेगेटिव होती हैं, माइनस में होती हैं, ठीक है। अगर हम इसी ऑब्जेक्ट जो यहां पर हमें दिया गया है इसकी इमेज बनाने चलें तो किस तरह से में इमेज बनेगी भाई, ये टकराएगा, इस तरह से निकल जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहां से एक और हम ड्रॉ करेंगे और इस तरह से, मतलब यहां कहीं इस तरह से इमेज इसकी बनेगी। रे डायग्राम कैसे बनाते हैं चैप्टर वाली वीडियो में मैंने आपको बताया था। अब जो भी हमारी ये इमेज बन रही है ये इस मिरर से कितनी दूरी पर बन रही है, इमेज की पोजीशन हमें बतानी है, बहुत ध्यान से इसको समझना भाई। सबसे पहले डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट जिसको हम यू से डिनोट करते हैं वो हमें 10 सेंटीमीटर दिया गया है। अगर मिरर से लेफ्ट हैंड साइड में है तो ये वाली वैल्यू नेगेटिव होती है साइन कन्वेंशन से, ठीक है, तो ये हो जाएगा माइनस में 10 सेंटीमीटर। हर बात का ध्यान रखना है कि कोई भी वैल्यू जो मिरर से लेफ्ट हैंड साइड में है वो नेगेटिव होती है, ठीक है। तो भाई जो भी ऑब्जेक्ट की पोजीशन हमें 10 दी गई है वो माइनस टेन हो जाएगी। इसके बाद डिस्टेंस ऑफ इमेज ये तो हमें फाइंड ही करना है, इसको डिनोट किया जाता है वी से, वी की वैल्यू हमें फाइंड करनी है। अब यहां पर इंपॉर्टेंट बात आती है मैग्निफिकेशन की। भाई मैग्निफिकेशन कितना है, 3 टाइम्स है। जो भी इमेज बन रही है, आप देखो ऑब्जेक्ट सीधा रखा गया है, इमेज जो है वो उल्टी बन रही है लेकिन रियल बन रही है, ठीक है, इन्वर्टेड एंड रियल इमेज बन रही है। जब इन्वर्टेड बनती है, जो भी हमारी प्रिंसिपल लाइन है उससे नीचे की तरफ बनती है, तो साइन कन्वेंशन से जो इमेज है वो क्या हो जाएगी हमारी, उसका मैग्निफिकेशन नेगेटिव माइनस थ्री हो जाएगा, ये ध्यान रखना, ठीक है। हमें मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला तो मैंने आपको बता ही दिया था। मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला होता है गाइज यहां पर माइनस में वी अपॉन में यू। वैल्यू पुट करो इसमें और आंसर फाइंड कर लो। भाई मैग्निफिकेशन जो हमारा यहां पर है इसकी वैल्यू माइनस थ्री पुट कर देता हूं, माइनस थ्री इक्वल्स टू में माइनस वी हमारा एज इट इज रहेगा, अपॉन में जो भी हमारा यू है उसकी वैल्यू हो जाएगी माइनस में टेन, यू की वैल्यू माइनस में टेन पुट कर दी, ऊपर माइनस नीचे माइनस, माइनस से माइनस काट दो। अब क्या होगा, हम v की वैल्यू फाइंड कर रहे हैं ना, तो भाई v यहीं पर रहेगा, टेन को इस तरफ भेज देंगे, टेन डिवाइड में है यहां पर, दूसरी तरफ जाएगा तो हो जाएगा मल्टीप्लाई में, टेन यहां पर माइनस थ्री में मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा माइनस थर्टी सेंटीमीटर और इक्वल्स टू में हमारा बचेगा क्या, यहां पर हमारा v बच जाएगा। ये चीज आपने कर ली अगर तो न्यूमेरिकल सोल्व हो गया, आंसर आ जाएगा हमारा v यानी कि distance of image minus thirty centimetre. Easy peasy हमने यहां पर किया। क्या चीजें ध्यान रखनी है भाई, साइन कन्वेंशन। अगर मिरर से लेफ्ट हैंड साइड में जो भी वैल्यूज होती हैं वो नेगेटिव होती हैं, प्रिंसिपल एक्सिस से नीचे की तरफ जो भी चीजें होती हैं वो नेगेटिव में होती हैं। वैल्यूज अगर आपने सही रखी और सही फॉर्मूले का इस्तेमाल किया, इजी पीजी न्यूमेरिकल सोल्व हो जाएगा। ये हमने आंसर फाइंड कर लिया है क्वेश्चन नंबर टू के लिए। 145 के बाद पेज नंबर 150 पर हमारे क्वेश्चंस आते हैं। पहले क्वेश्चन में कहता है a ray of light travelling in air enters oblique into water, does the light ray bend toward the normal और away from the normal, why. हमारी एक लाइट रे है जो एयर से वाटर में एंटर करती है, हमें बताना है क्या लाइट रे नॉर्मल की तरफ बेंड होगी या नॉर्मल से दूर बेंड होगी और क्यों होगी, रीजन भी हमें देना है। तो भाई बहुत सिंपल आंसर में लिख देंगे the light ray bend toward the normal. जो भी लाइट रे होती है जब एयर से वाटर में वो एंटर करती है, जैसे इस डायग्राम से समझो, ऊपर हमारा व्हाइट एयर मीडियम है, नीचे हमारा वाटर है। एयर जो है ऊपर की तरफ है, लाइट रे हमारी एयर से वाटर में जब एंटर करती है तो नॉर्मल की तरफ ये बेंड हो जाती है, क्योंकि एयर हमारा रेयरर मीडियम होता है, वाटर हमारा डेंसर मीडियम होता है। जब भी कोई लाइट रे रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम में एंटर करती है तो वो नॉर्मल की तरफ बेंड करती है। बस यही चीज हमें लिखनी है, ठीक है। The light ray bend toward normal, normal की तरफ वो बेंड होगी because the ray of light goes from a rarer medium to denser medium, क्योंकि भाई एयर रेयरर मीडियम है और वाटर हमारा डेंसर मीडियम है। रेयरर मीडियम से जब डेंसर मीडियम में वो एंटर होती है तो नॉर्मल की तरफ बेंड होती है। एक लाइन में आपको आंसर ये लिख देना है, डायग्राम बनाने की जरूरत बिल्कुल नहीं है, ये एक्सप्लेन करने के लिए मैंने आपको बताया है। इसी पेज नंबर 150 पर नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर आता है 2। क्वेश्चन नंबर 2 एक न्यूमेरिकल है। इसमें कहा गया है light enters from air to glass having refractive index 1.50, what is the speed of light in the glass, the speed of light in vacuum is 3 into में ten to the power eight metre per second. एक बात मैंने आपको कई बार बताई है, जो वैक्यूम है, एयर है, उसमें लाइट की स्पीड ये हमें गिवन भी है, इतनी होती है, ये आपको ध्यान रखना है। हमें बताना है ग्लास में जो लाइट है उसकी स्पीड क्या होगी अगर ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.50 हमें गिवन हो। हमें लाइट ऑफ स्पीड फाइंड करनी है ग्लास में। तो भाई सबसे पहले आंसर में एक चीज यहां पर एक फॉर्मूला मैंने लिख दिया है। अब ये फॉर्मूला कहां से आया है इस बात को समझो। मैंने चैप्टर वाली वीडियो में आपको एक फॉर्मूला बताया था n इक्वल्स टू में c अपॉन में v। जो भी हमारा यहां पर n है वो क्या है, हमारा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है। V हमारा क्या होता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जिसका भी गिवन होता है उसमें लाइट की स्पीड, और C होता है हमारा स्पीड ऑफ लाइट। तीनों चीजें यहां पर लिख देता हूं। N का मतलब होता है भाई रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, C का मतलब होता है speed of light in vacuum, vacuum में लाइट की कितनी स्पीड होती है, और V का मतलब होता है speed of light in other medium, जो भी अदर मीडियम दिया होता है वैक्यूम से अलग उसमें लाइट की स्पीड कितनी होती है। इस वाले फॉर्मूले की बात मैंने की थी चैप्टर वाली वीडियो में। अब इस फॉर्मूले में थोड़े से बदलाव जब हम करेंगे, v और n की जो पोजीशन है उसको हम शिफ्ट कर देंगे तो हमारा फॉर्मूला क्या बन जाएगा भाई, ये हो जाएगा v इक्वल्स टू में c अपॉन में n। ये फॉर्मूला हमारा हो जाता है भाई। C हमारा क्या है, speed of light in vacuum, जो ऊपर की तरफ यहां आ गया है। N हमारा हो जाता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, किसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, जिसकी स्पीड ऑफ लाइट हम फाइंड कर रहे हैं। जैसे यहां पर लाइट की स्पीड हम फाइंड कर रहे हैं ग्लास के अंदर, तो उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यहां पर आ जाएगा। तो वैल्यू हमें जस्ट पुट करनी है, c की वैल्यू आ जाएगी हमारी c यानी कि speed of light in vacuum जो होती है हमारी 3 इंटू में ten to the power eight मीटर पर सेकंड। उसके बाद डिनोमिनेटर में आ जाएगा हमारा एन यानी कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.50 हमें गिवन है, तो यहाँ पर आ जाएगा भाई 1.50। अब इसको जस्ट हमें सोल्व करना है। भाई सिंपल सी बात है, 1.50 को अगर हम 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 3 ए बन जाता है। 1.50 इंटू में 2 करने पर 3 बनता है और ऊपर की तरफ हमें 3 दिया गया है, यानी कि कैंसिल कर सकते हैं। तो भाई 1.50 से जब 3 को कैंसिल करेंगे तो ये 2 टाइम्स पर कैंसिल हो जाएगा, हमारी वैल्यू ऊपर 2 आ जाएगी। 2 के अलावा क्या है वो सारा हमें एज इट इज लिख देना है। 2 इंटू में ten to the power eight metre per second, ये आंसर हो जाएगा हमारा क्वेश्चन नंबर 2 के लिए। इतना ही सिंपल है, जस्ट आपको ये फॉर्मूला याद रखना है, ठीक है। मेन फॉर्मूला हमारा n इक्वल्स टू में c अपॉन v होता है, ये फॉर्मूला आपने याद रखना है, वैल्यू पुट करनी है, कैलकुलेशन करनी है, आंसर फाइंड इजीली कर लेना है। एग्जाम में इस तरह का क्वेश्चन कई बार आता है, आगे भी आएगा, अच्छी तरह से इस फॉर्मूले को आपने समझ लेना है। सो ये हो गया है हमारे क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर। क्वेश्चन नंबर 2 हो जाता है कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर 2 के बाद बारी आ जाती है क्वेश्चन नंबर 3 की। क्वेश्चन नंबर 3 में कहता है find out from table 10.3 the medium having highest optical density, also find the medium having lowest optical density. जो भी हमारा टेबल दिया गया है बुक में 10.3, उसमें से हमें बताना है भाई हाईएस्ट ऑप्टिकल डेंसिटी किसकी होगी और जो लोवेस्ट ऑप्टिकल डेंसिटी है वो किसकी होगी। तो भाई देखो, हाईएस्ट ऑप्टिकल डेंसिटी उसकी होती है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सबसे ज्यादा होता है। टेबल 10.3 को हम देखेंगे तो आंसर हमें मिल जाएगा diamond has highest refractive index. Diamond का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सबसे ज्यादा होता है 2.42, इसीलिए so it has highest optical density. अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा है तो हाईएस्ट ऑप्टिकल डेंसिटी हो जाएगी। Air has lowest refractive index. Table 10.3 में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो एयर का है वो दिया गया है 1.0003, मतलब सबसे कम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स टेबल में दिया गया है इसका। तो क्या होगा, लोवेस्ट ऑप्टिकल डेंसिटी होगी। हाईएस्ट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डायमंड का है तो हाईएस्ट ऑप्टिकल डेंसिटी हो जाएगी। एयर का लोवेस्ट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है तो लोवेस्ट ऑप्टिकल डेंसिटी एयर की हो जाएगी। इजी पीजी आंसर आपको लिख देना है। एक बात का ध्यान रखना है कि अगर हाईएस्ट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है तो जो ऑप्टिकल डेंसिटी है वो भी हाईएस्ट ही होती है। अगर लोवेस्ट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है तो जो ऑप्टिकल डेंसिटी है वो भी लोवेस्ट होती है। इस बात को आप ध्यान में रखना और जो भी आंसर है वो लिख देना है, अपनी लैंग्वेज में भी लिख सकते हो। क्वेश्चन नंबर 3 हुआ कंप्लीट। इसी पेज पर आता है क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 4 में कहता है you are given kerosene, turpentine and water, in which of these does light travel faster, use the information given in table 10.3। भाई फिर से हमें टेबल 10.3 का यूज करना है। हमारे पास तीन चीजें हैं, केरोसिन है, टर्पेंटाइन ऑयल है एंड वाटर है, तीन मीडियम है हमारे पास है। हमें बताना है कि भाई कौन से मीडियम में लाइट सबसे फास्ट ट्रैवल करेगी।
जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सबसे कम होगा उसी में लाइट फास्ट ट्रेवल करती है। तो भाई आंसर में सबसे पहले केरोसिन का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.44 है, टर्पेटाइन का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो है 1.47 और वाटर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है 1.33। सबसे कम किसका है? जिसका सबसे कम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है उसी में सबसे फास्ट लाइट ट्रेवल करती है। तो भाई सबसे कम आप देख सकते हो वाटर का है, तो आंसर में यहां पर आगे लिख देना है water has the lowest refractive index है, therefore light travels fast in water. इन तीन चीजों में से लाइट को जब पास किया जाएगा सबसे कम वाला वाटर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, तो इसी में वाटर में ही लाइट सबसे फास्ट ट्रेवल करेगी अगर हम इन तीन में कंपेयर करेंगे तो। ठीक है, यही कंपेयर करने को बोला गया है, तो वाटर में सबसे फास्ट लाइट ट्रेवल करेगी। आगे भाई क्वेश्चन नंबर 5 आ जाता है। क्वेश्चन नंबर 5 में कहता है the refractive index of diamond is 2.42। हमें पता है भाई टेबल 10.3 में दिया गया है डायमंड का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 2.42 होता है, क्वेश्चन में भी दिया गया है। What is the meaning of this statement? तो इस स्टेटमेंट का क्या मतलब निकाला जाता है ये हमें बताना है। भाई कई मतलब निकाले जा सकते हैं, लेकिन हमारा चैप्टर लाइट से रिलेटेड है तो हम कहेंगे आंसर में the refractive index of diamond is 2.42। We mean that the speed of light in diamond is lower by factor of 2.42 relative to that in vacuum. भाई अगर हम वैक्यूम से कंपेयर करते हैं इस रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डायमंड वाले को तो ये बहुत ज्यादा है। अगर ज्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है तो जो स्पीड ऑफ लाइट है वो भी लोअर हो जाती है। इस स्टेटमेंट से हम ये कंक्लूजन निकाल सकते हैं, ये मीनिंग निकाल सकते हैं स्पीड ऑफ लाइट को ध्यान में रखते हुए और डायमंड के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को ध्यान में रखते हुए। आपको सिंपल सा ये सीधा सा आंसर लिख देना है। पेज नंबर 150 के जितने भी क्वेश्चंस थे वो हमने कर लिए हैं कंप्लीट। अब बारी आ जाती है पेज नंबर 158 की। 158 पर सबसे पहला क्वेश्चन आता है define one dioptre of power of a lens है। भाई पावर ऑफ लेंस को डायोप्टर में मेजर किया जाता है, इसको हमें डिफाइन करना है, तो भाई आंसर में लिख देना है one dioptre is the power of a lens whose focal length is 1 metre. किसी भी लेंस की फोकल लेंथ अगर 1 मीटर होती है तो उसकी पावर 1 डायोप्टर होती है। 1 डायोप्टर को हमने यहां पर डिफाइन इजीली कर दिया है, एक लाइन में कर दिया है। अब इसी पेज पर हमारे दो क्वेश्चंस आते हैं, वो दोनों न्यूमेरिकल हैं। क्वेश्चन नंबर 2 की बात करते हैं भाई, इस न्यूमेरिकल को समझते हैं। इसी पेज पर आ जाता है क्वेश्चन नंबर 2, ये भी हमारा एक न्यूमेरिकल है। न्यूमेरिकल में कहता है a convex lens forms a real and inverted image of a needle at distance of 50 centimetre from it.
Where is the needle placed in front of convex lens if the image is equal to the size of the object? Also find the power of the lens है। हमसे कुछ चीजें दी गई है, कुछ चीजें फाइंड करने को कहा गया है। भाई एक कॉन्वेक्स लेंस है, उस पर जो इमेज बनती है ना वो रियल और इन्वर्टेड इमेज बनती है। आपको मैंने चैप्टर वाली वीडियो में क्या बताया था कि जिस साइड भी हमारा ऑब्जेक्ट होता है, हमारा कॉन्वेक्स लेंस जब होगा तो उसके अपोजिट में जो इमेज बनती है वो रियल और इन्वर्टेड इमेज होती है। ठीक है, बहुत सिंपल बात मैंने कही थी, यानी कि इमेज किस तरफ बन रही है भाई, हमारी इमेज बन रही है ऑब्जेक्ट के अपोजिट साइड। ठीक है, जिस साइड ऑब्जेक्ट है उससे अपोजिट साइड हमारी इमेज यहां पर बन रही है। तो जो भी इमेज बन रही है वो 50 सेंटीमीटर दूरी पर है। हमसे क्या पूछा गया है कि भाई जो भी निडल हम प्लेस करेंगे, ऑब्जेक्ट जहां पर प्लेस करेंगे वो कितनी दूरी पर होगा लेंस से, ताकि जो साइज है ऑब्जेक्ट का और इमेज का वो एक दूसरे के इक्वल हो। इसके अलावा हमें पावर ऑफ लेंस भी फाइंड करना है। तो कुछ चीजें यहां पर मैं पहले से आपके लिए लिख देता हूं। सबसे पहले यहां पर मैंने लिख दिया है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, जिसको हम यू से डिनोट करते हैं, इमेज डिस्टेंस we से डिनोट करते हैं, इमेज की हाइट एच डैश से डिनोट करते हैं, ऑब्जेक्ट की हाइट को एच से डिनोट किया जाता है। हमसे क्या कहा गया है कि भाई जो भी इमेज है और ऑब्जेक्ट है उसकी हाइट इक्वल होनी चाहिए। तो इमेज की हाइट और ऑब्जेक्ट की हाइट दोनों को हम क्या रख दें, भाई मैं रख देता हूं, मान लो यहां पर हमारा वन है तो ऑब्जेक्ट की हाइट भी हमारी वन हो जाएगी। इसके अलावा हमें क्या दिया गया है भाई, जो इमेज का डिस्टेंस है वो 50 सेंटीमीटर दिया गया है। इमेज हमारी राइट हैंड साइड की तरफ बन रही है, साइन कन्वेंशन से आपको पता होना चाहिए अगर जो भी हमारा यहां पर लेंस है उसके राइट हैंड साइड में वैल्यूज पॉजिटिव होती हैं, यानी कि इमेज का डिस्टेंस जो है वो प्लस फिफ्टी सेंटीमीटर हो जाएगा। हमें फाइंड करना है ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस, यानी कि u की वैल्यू हमें फाइंड करनी है। तो फॉर्मूला आपको पता है ना, v अपॉन में u ये इक्वल होता है गाइज हमारा h डैश अपॉन में h के। ये वाला फॉर्मूला मैंने आपको चैप्टर वाली वीडियो में बताया था। इस फॉर्मूले का यूज करके हम u की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। देखो कैसे फाइंड करनी है। हमें पता है भाई v की वैल्यू कितनी है, 50 है, तो इस v की जगह पर हम पुट कर देंगे 50 अपॉन में u हमारा आ जाएगा इक्वल्स टू में जो भी हमारी h और h डैश की वैल्यूज हैं वो हमें पुट कर देनी है। कितनी कितनी है, दोनों हमारी वन वन है, तो h डैश की जगह पर वन आ गया और h की जगह पर भी हमारा वन आ जाएगा। अब इसको सोल्व कर लेंगे भाई, क्रॉस मल्टीप्लाई करके सोल्व करना बहुत आसान होता है। U को यहां पर वन से हम कर देंगे मल्टीप्लाई, u को वन से मल्टीप्लाई करने पर भाई हमारा u ही आ जाएगा। इसके बाद 50 को इधर क्रॉस में मल्टीप्लाई करेंगे, 50 वन जा, ये हो जाएगा हमारा 50। जो भी हमारा u है उसकी वैल्यू हमें 50 मिल जाती है। अब हमें ये डिसाइड करना है कि ये 50 पॉजिटिव होगा या फिर नेगेटिव होगा। भाई साइन कन्वेंशन का यूज करना है। हमारा ऑब्जेक्ट किस साइड में है, लेंस से लेफ्ट हैंड साइड में है, तो वैल्यू नेगेटिव यानी कि माइनस में होगी। u की वैल्यू हो जाएगी माइनस में फिफ्टी, ठीक है। ये हो जाएगा हमारा ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमने फाइंड कर लिया है, माइनस में फिफ्टी यहां पर आ जाएगा, माइनस फिफ्टी सेंटीमीटर, यानी कि माइनस फिफ्टी क्या शो करता है, जो भी हमारा ऑब्जेक्ट है वो लेफ्ट हैंड साइड में है और फिफ्टी सेंटीमीटर दूरी पर है लेंस से। यू की वैल्यू हमने फाइंड कर ली है। अब हमें पावर ऑफ लेंस भी फाइंड करनी है भाई। पावर ऑफ लेंस फाइंड करने के लिए यहां पर एक लाइन लगा लेता हूं। पावर ऑफ लेंस जिसको हम डायोप्टर में फाइंड करते हैं उसके लिए हमें फोकल लेंथ का पता होना चाहिए। हमें किसकी वैल्यू पता होनी चाहिए भाई, स्मॉल एफ की वैल्यू का पता होना चाहिए। क्या होगी स्मॉल एफ की वैल्यू, इसके लिए मैं फॉर्मूला लिख देता हूं भाई। वन अपॉन में एफ ये इक्वल हो जाता है गाइज वन अपॉन में वी माइनस में वन अपॉन में यू। इसमें हम वैल्यू पुट करेंगे और एफ की वैल्यू फाइंड कर लेंगे। सो सिंपल है हमारा one upon F as it is रहेगा, इक्वल्स टू में वन अपॉन वी की वैल्यू आ जाएगी यहां पर फिफ्टी, उसके बाद माइनस में वन अपॉन यू की वैल्यू आ जाएगी माइनस में फिफ्टी। अब इसको सोल्व हमें करना है, तो जो भी ये डिजाइन मैंने बनाया है, जो भी फिगर मैंने बनाया था समझाने के लिए, उसको हटा देता हूं। सोल्व करने पर आएंगे तो भाई देखो वन अपॉन में एफ मेरा एज इट इज रहेगा, इक्वल्स टू में ये देखो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पर आ जाएगा वन अपॉन में फिफ्टी, उसके बाद बीच में प्लस का साइन वन अपॉन में फिफ्टी। अब यहां पर हम वन अपॉन में F as it is equals to में यहां पर क्या हो जाएगा भाई, one upon fifty, one upon fifty दोनों को ऐड करेंगे तो डिनोमिनेटर में हमारा एलसीएम आ जाएगा फिफ्टी, ऊपर वाली वैल्यूज ऐड हो जाएंगी, वन प्लस में वन ये हो जाएगा हमारा यहां पर टू, ऊपर टू है नीचे फिफ्टी है तो हम कैंसिल कर सकते हैं, टू वन ज़ा टू, उसके बाद टू ट्वेंटी फाइव टाइम्स पर लेकर जाएंगे तो फिफ्टी हो जाता है। आप ये देख सकते हो कि एक साइड में हमारे पास वन अपॉन एफ है, दूसरी साइड में वन अपॉन ट्वेंटी फाइव है। अगर हम इस फ्रैक्शन को वन अपॉन एफ को पलट देते हैं तो हमारा एफ अपॉन में वन हो जाएगा, ठीक है। ये हो जाएगा हमारा एफ अपॉन में वन और इक्वल्स टू में इस वाले फ्रैक्शन को भी हम पलट देते हैं वन अपॉन ट्वेंटी फाइव, तो ये हो जाएगा हमारा ट्वेंटी फाइव अपॉन में वन। और मैथ के क्वेश्चन कराते समय मैंने आपको हर बार ये बताया है कि डिनोमिनेटर में वन लिखना जरूरी नहीं होता है, तो डिनोमिनेटर वाले वन को हम रब करके हटा देंगे। वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास, एफ इक्वल्स टू में आ जाएगा हमारे पास ट्वेंटी फाइव है। ये वैल्यू आ जाती है हमारी फोकल लेंथ आ जाती है। फोकल लेंथ हमारी किस में आई है भाई, सेंटीमीटर में आई है। क्यों सेंटीमीटर में आई है, क्योंकि यहां पर यूनिट हमें फिफ्टी सेंटीमीटर दी गई है, तो भाई ये भी हमारी सेंटीमीटर में आएगी। अगर हम इसको मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो हम इसको हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे, ट्वेंटी फाइव को हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा जीरो पॉइंट टू मीटर। जब हम इसको मीटर में कन्वर्ट कर लेंगे ना, उसके बाद पावर ऑफ लेंस को फाइंड किया जाता है। भाई पावर ऑफ लेंस को फाइंड करने के लिए फिर से यहां पर मैं लाइन लगा लेता हूं। पावर ऑफ लेंस का फॉर्मूला क्या होता है, P इक्वल्स टू में वन अपॉन में F आ जाता है। तो भाई P as it is equals to में वन अपॉन में F की वैल्यू कितनी है, मीटर वाली वैल्यू हमेशा आपने रखनी है, यह है 0.25 मीटर, तो यहां पर आ जाएगा 0.25 है। अब ऊपर वन है नीचे 0.25 है, अगर आप इसको कैलकुलेट करोगे तो पावर ऑफ लेंस आपको किसमें मिल जाएगी, ये मिल जाएगी आपको फोर, यानी कि 0.25 को फोर से मल्टीप्लाई करते हैं तो वन आएगा। कहने का मतलब ये है 0.25 से हम वन को कैंसिल करेंगे तो फोर वैल्यू हमें मिल जाती है। अब ये फोर क्या है भाई हमारा, फोर डायोप्टर है। इसके आगे हमें यूनिट भी लिखनी होगी, यूनिट लिखना कभी भी भूल मत जाना, एक या डेढ़ नंबर टीचर आपका काट लेगा। इस तरह से इस न्यूमेरिकल को हमने सोल्व कर लिया है। दो चीजें फाइंड करनी थी, सबसे पहले यू की वैल्यू यानी कि ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस माइनस फिफ्टी सेंटीमीटर हमने फाइंड कर लिया। उसके बाद फोकल लेंथ हमने फाइंड की भाई 0.25 मीटर, जिससे हमने पावर ऑफ लेंस का पता लगाया। पावर ऑफ लेंस हमें मिल गई फोर डायोप्टर। इस तरह से ये क्वेश्चन नंबर टू हुआ कंप्लीट। अभी एक न्यूमेरिकल और बचा है इन टेक्स्ट में, उसके लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर। इन टेक्स्ट में पेज नंबर 158 पर सबसे लास्ट क्वेश्चन हमारा आता है, क्वेश्चन नंबर थ्री। इसमें कहा गया है find the power of a concave lens of focal length two metre. हमारे पास एक कॉन्केव लेंस है, इस तरह का होता है, इसकी जो फोकल लेंथ है वो टू मीटर हमें दी गई है। हमें power of this lens find करनी है, जो कॉन्केव लेंस है उसकी पावर फाइंड करनी है। ध्यान से समझना, बहुत जरूरी है इस क्वेश्चन को समझना। साइन जो होगा माइनस प्लस, उसका ध्यान आपने रखना है। तो सबसे पहले फोकल लेंथ है, जो भी हमारा कॉन्केव लेंस होता है भाई, उसकी फोकल लेंथ, उसका फोकस कहां पर होता है आपको पता है। अगर हमारा ऑब्जेक्ट इस तरफ है, ठीक है, तो उसकी इमेज का, उसका फोकस कहां पर होता है, इमेज कहां पर बनती है, एफ वन जो होता है ना हमारा, इसी साइड में एफ वन पर बनती है, ठीक है। यहां पर हमारी इमेज बनेगी, ऑब्जेक्ट इधर है तो इमेज भी इधर ही बनती है, वर्चुअल इमेज जो बनती है। आपको चैप्टर में सारे रे डायग्राम मैंने एक्सप्लेन कर दिए थे। तो जो भी हमारे लेफ्ट हैंड साइड में बनेगी इमेज, तो लेफ्ट हैंड वाली जो फोकल लेंथ है वो किसमें हो जाएगी, नेगेटिव हो जाएगी। तो टू मीटर है, हम लिखेंगे माइनस टू मीटर। इसके बाद पावर ऑफ लेंस हमें फाइंड करनी है, तो भाई पावर ऑफ लेंस का फॉर्मूला होता है वन अपॉन में एफ, एफ की वैल्यू कितनी है माइनस टू मीटर, तो भाई इसमें पुट कर दो, वन हमारा एज it is, F की जगह पर माइनस टू आ जाएगा, कैंसिल करेंगे तो ये आ जाएगा जीरो पॉइंट फाइव डायोप्टर। ध्यान रखना है यहां पर साइन का कौन सा साइन लगेगा भाई, यहां पर माइनस का साइन लगा हुआ है तो इसके आगे भी आपने माइनस का साइन लगा देना है। ये हुआ हमारे क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर। पावर ऑफ लेंस हम किसकी फाइंड कर रहे हैं, अगर कॉन्केव की फाइंड कर रहे हैं और कॉन्वेक्स की फाइंड कर रहे हैं तो माइनस प्लस साइन का आपने ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर थ्री हो जाता है कंप्लीट। इसी पेज नंबर 158 के क्वेश्चन नंबर थ्री के साथ जो भी नई एनसीईआरटी बुक के इंटेक्स्ट क्वेश्चन थे सारे के सारे क्वेश्चंस और न्यूमेरिकल्स हो जाते हैं कंप्लीट। उम्मीद करूंगा सभी के सभी क्वेश्चन आपको समझ आए होंगे। अगर आए हैं तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने क्लासमेट्स के साथ शेयर जरूर कर देना और जितने भी नए विद्यार्थी आते हैं, नए स्टूडेंट आते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि क्लास 10th की मैथ और साइंस की बहुत डिटेल में वीडियोज इसी तरह से Green Board चैनल पर आती रहेंगी। इसके अलावा इस चैप्टर की अगर डिटेल्ड वीडियो देखनी है, अगर चैप्टर को डिटेल में समझना है तो भाई उसकी अलग से वीडियो बनाई गई है। चैप्टर की वीडियो ये वाली अगर आपने नहीं देखी है तो भाई इसको जरूर देखो, चैप्टर पूरा आपको समझ में आ जाएगा। अगर चैप्टर के एक्सरसाइज वाले क्वेश्चंस करने हैं तो उसकी एक अलग से वीडियो बनाई गई है, उसको भी देख लेना और सभी क्वेश्चंस और न्यूमेरिकल्स को समझ लेना और कंप्लीट कर लेना। सो, जो भी ये वीडियोस हैं इस चैप्टर की तीन वीडियोस हैं, एक वीडियो में चैप्टर एक्सप्लेन किया है, दूसरी में इंटेक्स्ट वाले क्वेश्चन है और तीसरी वीडियो में जो हमारी एक्सरसाइज है एक चैप्टर के एंड वाले क्वेश्चंस हैं उनको डिटेल में एक्सप्लेन किया गया है। तीनों वीडियोस के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, सभी को देख लेना और अच्छी तरह से समझ लेना। सो, इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलूंगा आपसे इसी तरह की नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में।